नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique और आज हम यहाँ पे कंपैरिजन करने वाले हैं dizo watch 2 के साथ noise x fit 1 smart watch की। तो चलिए कंपैरिजन शुरू करते हैं। सबसे पहले प्राइसिंग की बात करेंगे तो dizo watch 2 जो है आपको यहाँ पे दो हज़ार पाँच सौ रुपये का मिलता है। हालांकि कभी कभार सेल में ये आपको दो हज़ार तीन सौ रुपये का भी मिल जाता है। वहीं पे दोस्तों नॉइस का x-fit 1 जो है यहाँ पे तीन हज़ार रुपये का लॉन्च हुआ है, तो यहाँ पे जो है ये थोड़ा सा महंगा है एज़ कंपेयर टू डीजो। अब यहाँ पे शुरू कर लेते हैं कंपैरिजन। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे बिल्ड क्वालिटी की। तो गाइस यहाँ पे जो आप देख सकते हैं दोनों में ही सामने की तरफ जो है आपको 2.5D curved glass देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे काफ़ी बढ़िया लुक देता है दोनों को ही सामने से। वहीं पे दोस्तों आपको जो है यहाँ पे साइड में जो है मेटल साइड्स देखने को मिलते हैं डीजो के वॉच में, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं डीजो का जो है मेटल साइड्स दिया हुआ है। वहीं पे दोस्तों आपको जो है इसमें प्लास्टिक के साइड्स दिए गए हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों में जो है काफ़ी ज़्यादा अंतर है साइड्स के मटीरियल में। वहीं पे दोस्तों अगर मैं बात करूँ स्ट्रैप्स की, तो गाइस यहाँ पे जो है स्ट्रैप की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है दोनों में ही। हालांकि मुझे जो है थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा है नॉइस का स्ट्रैप, क्योंकि यहाँ पे जो है इसे थोड़ी ज़्यादा देर तक पहनकर मैं रख पाया, ये थोड़ा मुझे ज़्यादा कंफर्टेबल लगा as compare to Dizo. Dizo को यहाँ पे मैं दो घंटे तक या फिर मैं तीन घंटे तक कंटिन्यू नहीं पहन पाता। यहाँ पे दो घंटे पहनने के बाद जो है मुझे थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील होता है डीजो का ये स्ट्रैप, तो मुझे जो है हल्का सा यहाँ पे निकालना पड़ता है, थोड़ा सा रेस्ट लेना पड़ता है, वापस से मैं ऐसे पहन लेता हूँ। वहीं पे दोस्तों यहाँ पे जो है नॉइस में ऐसा कोई भी दिक्कत देखने को मुझे नहीं मिला है। इसका स्ट्रैप का क्वालिटी मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है और थोड़ा सा यहाँ पे पतला है as compare to Dizo. Dizo का जो स्ट्रैप है थोड़ा सा ज़्यादा मोटा है। हालांकि दोनों का भी स्ट्रैप साइज जो है वो एकदम सेम है, ट्वेंटी एम एम का दोनों का भी आपको स्ट्रैप्स देखने को मिलता है। तो आप जो है इन दोनों के स्ट्रैप को एक्सचेंज या फिर यहाँ पे जो है दोनों वॉचेस के लिए स्ट्रैप्स खरीद सकते हैं ट्वेंटी एम एम का। वेट के मामले में यहाँ पे जो है डीजो थोड़ा सा भारी लगता है, 52.5 ग्राम्स का आपको यहाँ पे डीजो का वेट देखने को मिल रहा है और यहाँ पे जो नॉइस है वो आपको यहाँ पे 35 ग्राम्स का देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉइस जो है थोड़ा सा हल्का है एज कंपेयर टू डीजो। अगर आप यहाँ पे जो है डीजो और नॉइस को एक साथ हाथ में उठाते हैं तो यहाँ पे आपको फील होगा कि डीजो जो है थोड़ा सा भारी है एज कंपेयर टू नॉइस, यहाँ पे साफ साफ हाथ में फील हो जाता है। मैं जो है यहाँ पे थोड़ा सा प्रेफर करता हूँ कि हल्का वॉच पहनूँ, तो यहाँ पे मैं जो है नॉइस का वॉच जो है ज़्यादा प्रेफर करूँगा। स्क्रीन्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो है स्क्रीन में आपको डीजो में 1.69 इंचेस का डिस्प्ले देखने को मिलता है, जो कि एक TFT LCD screen है। वहीं पे आपको नॉइस में जो है 1.52 इंचेस का एक IPS LCD देखने को मिलता है। यहाँ पे दोस्तों सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि ये जो है एक IPS display है और ये एक TFT display है, तो यहाँ पे सबसे बड़ा डिफरेंस यहीं पे आ जाता है। इसके कारण से यहाँ पे जो कलर्स आते हैं, जो डिस्प्ले में दोनों के कलर्स आते हैं वो थोड़े से डिफरेंस से रहते हैं। इसमें जो है थोड़ा सा फेडेड फील आता है, यहाँ पे जो है हल्का सा कलर फेडेड सा लगता है dizo watch 2 में एज कंपेयर टू यहाँ पे noise x-fit. यहाँ पे जो है कलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से निखर करके आते हैं नॉइस में एज कंपेयर टू डीजो। अगर मैं आपको यहाँ पे पास से दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं डीजो जो है यहाँ पे हल्का सा फेडेड लुक देता है, कलर जो है हल्के से फेडेड फेडेड से लगते हैं। वहीं पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है नॉइस में काफ़ी अच्छे कलर्स देखने को मिलते हैं, तो T टी में और एलसीडी में यहाँ पे हल्का बहुत डिफरेंस देखने को मिलता है। साइड एंगल की बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टीएफटी जो है वो यहाँ पे बिल्कुल भी विजिबल नहीं रहता साइड से। वहीं पे आपको जो है एलसीडी एकदम अच्छे तरीके से विजिबल रहता है साइड से। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों को भी अगर मैं टिल्ट कर देता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एलसीडी है वो थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर दिखने को मिलता है जैसे ही आप यहाँ पे वॉच को टिल्ट कर देते हैं तो। हालांकि दोस्तों डीजो का जो स्क्रीन है वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दिया गया है, काफ़ी शार्प डिस्प्ले है। यहाँ पे आपको ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। दोनों का भी यहाँ पे स्क्रीन जो है काफ़ी अच्छा खासा ब्राइट है। मुझे जो है दोनों भी वॉचेस में आउटडोर में कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिली है, दोनों भी काफ़ी अच्छे खासे ब्राइट लगते हैं आउटडोर में। दोनों की भी टच काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं टच जो है दोनों का भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है और काफ़ी बढ़िया यहाँ पे काम करता है। कनेक्टिविटी की बात करूँ, यहाँ पे आपको दोनों में ही ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको डीजो में जो है डीजो ऐप का सपोर्ट देखने को मिलता है, जिससे आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। और साथ में जो है यहाँ पे नॉइस में आपको नॉइस फिट का ऐप का सपोर्ट मिलता है। दोनों का भी ऐप जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। हालांकि मुझे दिखने में थोड़ा सा ज़्यादा नॉइस का ऐप अच्छा लगा है। अब कुछ स्मार्ट फीचर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे जो है इन दोनों वॉचेस को इसी जगह पे थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। हालांकि दोस्तों काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो सिमिलर भी हैं, बट काफ़ी सारी चीज़ें जो है यहाँ पे अलग भी हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो है दोनों में ही आप जो है कॉल को रिजेक्ट और म्यूट कर सकते हैं। दोनों ही वॉचेस में जो है आपको कॉल रिसीव करने का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। वहीं पे आपको जो है दोनों ही वॉचेस में नोटिफिकेशन देखने का मौका मिलता है। दोनों ही वॉचेस में आपको नोटिफिकेशन जो है काफ़ी अच्छे तरीके से देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही वॉच में आपको यहाँ पे फाइंड my phone का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है। दोनों ही वॉच में काफ़ी एक्यूरेट तरीके से आपको वेदर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। दोनों ही वॉचेस में आप काफ़ी बढ़िया तरीके से वेदर चेक कर सकते हैं। कैलेंडर रिमाइंडर भी आपको दोनों भी वॉचेस में देखने को मिल जाएगा। टाइमर भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं दोनों वॉचेस में। Sedentary reminder, drinking reminder, Camera control, music control यहाँ पे आप जो है दोनों भी वॉचेस में देख सकते हैं, दोनों ही वॉचेस में आपको मिल जाएगा। वहीं पे आपको जो है स्टॉप वॉच भी आपको दोनों वॉचेस में मिल जाएगा। अलार्म जो है यहाँ पे दोनों वॉच में आपको मिल जाएगा, बट यहाँ पे डीजो में जो है आप अलार्म को सेट नहीं कर सकते घड़ी से, बट यहाँ पे जो नॉइस है इसमें आप जो है अलार्म को सेट कर सकते हैं वॉच के अंदर से ही। वहीं पे आपको जो है दोनों में ही वेक गेस्चर मिलता है। जैसे ही आप अपना हाथ ऊपर करते हैं यहाँ पे जो है दोनों भी स्क्रीन वेक हो जाते हैं, दोनों भी स्क्रीन जो है यहाँ पे लाइट अप हो जाते हैं, काफ़ी बढ़िया तरीके से लाइट अप होते हैं। दोनों में ही आपको यहाँ पे D N D do not disturb mode देखने को मिलता है। दोनों ही वॉचेस में आपको स्क्रीन ब्राइटनेस को बढ़ाने का और कम करने का ऑप्शन देखने को मिलता है। और साथ ही में दोनों के ही ऐप में आपको ओ टी ए अपग्रेड का ऑप्शन दिया गया है। और यहाँ पे साथ में दोनों वॉचेस में ही आपको अच्छी खासी वाटर प्रूफिंग देखने को मिलती है। डीजो में आपको फाइव ए टी एम मिलता है और आपको यहाँ पे नॉइस में I P sixty eight की रेटिंग देखने को मिलती है। तो डीजो को जो है आप यहाँ पे आराम से स्विमिंग पूल के अंदर लेकर के जा सकते हैं और यहाँ पे जो नॉइस है इसको आप यहाँ पे आराम से रेन वगैरह में लेकर के जा सकते हैं, बारिश वगैरह में लेकर जा सकते हैं। वहीं पे कुछ ऐसे फीचर्स की बात करूँ जो यहाँ पे डीजो में मिसिंग है, जो कि यहाँ पे आपको डीजो में देखने को नहीं मिलेंगी, वो है यहाँ पे हैंड वॉश रिमाइंडर। आपको यहाँ पे हैंड वॉश रिमाइंडर देखने को नहीं मिलेगा डीजो में, वो चीज़ आपको यहाँ पे नॉइस में देखने को मिलता है। साथ में यहाँ पे आपको जो है एप्पल हेल्थ और गूगल फिट का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है डीजो के वॉच में, तो आप यहाँ पे जो है गूगल फिट या फिर एप्पल हेल्थ वाले ऐप को जो है जॉइंट या फिर पेयर नहीं कर सकते डीजो के वॉच के साथ। अब कुछ सीरियस फीचर्स की बात कर लेते हैं, जैसे कि हेल्थ ट्रैकिंग हो गया, तो यहाँ पे आपको दोनों में ही S P O two monitoring देखने को मिलता है, हार्ट रेट भी आपको दोनों में ही मिल जाता है, स्टेप काउंटिंग भी दोनों में ही मिल जाता है आपको, स्लीप मॉनिटरिंग भी यहाँ पे आपको दोनों में मिल जाता है, स्पोर्ट्स मोड्स आपको दोनों में ही पंद्रह स्पोर्ट्स मोड्स तक देखने को मिलते हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूँ किसका ट्रैकिंग ज़्यादा अच्छा है, तो मुझे यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा है डीजो का ट्रैकिंग। डीजो का ट्रैकिंग थोड़ा सा ज़्यादा मुझे एक्यूरेट लगा है as compare to Noise. Noise में हल्का सा मुझे ऐसा लगा है कि दो तीन स्टेप्स या फिर मैं कहूँ एक स्टेप को जो है दो बार ये काउंट कर लेता है, तो यहाँ पे हल्का सा स्टेप्स में जो है दिक्कतें हैं। बाकी यार यहाँ पे जो है नॉइस का सेंसर मुझे हल्का सा स्लो लगा है। नॉइस के जो ये पीछे सेंसर्स दिए हुए हैं जो यहाँ पे आपके हार्ट रेट मॉनिटर को और एस पी ओ टू को यहाँ पे जो है मेजर करते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा स्लो है। इनको जो है डिटेक्ट करने में मिनिमम 45 सेकेंड्स का टाइम लग जाता है। वहीं पे आपका जो है डीजो काफ़ी फास्ट यहाँ पे डिटेक्ट कर लेता है, तो हल्का सा यहाँ पे जो है नॉइस स्लो है, नॉइस का जो सेंसर्स है वो थोड़े से स्लो है एज़ कंपेयर टू डीजो। वहीं पे अगर मैं बात करूँ आपको डीजो में जो है स्ट्रेस मॉनिटरिंग देखने को नहीं मिलता है, डीजो में जो है आप यहाँ पे स्ट्रेस को मॉनिटर नहीं कर सकते हैं। बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको जो है डीजो में 260 एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। इसी कारण से यहाँ पे डीजो जो है हल्का सा ज़्यादा भारी फील होता है हाथ में, इसी कारण से शायद यहाँ पे डीजो थोड़ा सा ज़्यादा भारी है हाथ में, क्योंकि यहाँ पे आपको जो है ज़्यादा क्वांटिटी का बैटरी देखने को मिलता है। वहीं पे आपको नॉइस में जो है 180 एम एच की बैटरी मिलती है। तो यहाँ पे जो है 180 एम एच की बैटरी होने के बाद भी दोनों वॉचेस जो है आपको यहाँ पे 10 दिन का बैटरी बैकअप दे देते हैं। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ मेरे एक्सपीरियंस की, तो मुझे जो है यहाँ पे डीजो में दो दिन थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा मिला है। मेरा यहाँ पे 12 दिन आराम से चल जाता है डीजो का वॉच टू। वहीं पे नॉइस में जो है मुझे ऐसा लगता है कि दसवें दिन में आराम से ख़त्म हो जाएगा इसका बैटरी, क्योंकि इसमें 180 एम एच की बैटरी देखने को मिलती है, बहुत ही ज़्यादा कम है यहाँ पे as compare to Dizo. Dizo का जो 260 एम एच बैटरी यहाँ पे दो दिन एक्स्ट्रा बैटरी देने में आपको सक्षम रहता है। चार्जिंग की बात करूँ तो दोनों में ही पीछे की तरफ आपको जो है मैग्नेटिक कनेक्टर देखने को मिल जाता है, जहां से आप जो है यहाँ पे चार्जर को कनेक्ट करके चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पे जो है दोनों भी वॉचेस को फुल चार्ज करने में दो घंटे का टाइम लग जाता है और यहाँ पे दो घंटे में जो है आराम से आपका पूरा वॉच फुल चार्ज हो जाता है। तो ओवरऑल दोनों भी वॉचेस जो है काफ़ी हद तक सिमिलर से हैं, काफ़ी हद तक यहाँ पे सेम चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं दोनों भी वॉचेस में।
बट यार यहाँ पे जो है छोटे मोटे डिफरेंसेस आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि डिस्प्ले हो गया और छोटे मोटे फीचर्स जैसे कि आपको मैंने बताया स्ट्रेस मॉनिटरिंग आप यहाँ पे नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है ये छोटे छोटे चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। हैंड वॉश आप रिमाइंडर नहीं ले सकते हैं यहाँ पे डीजो में। तो यहाँ पे जो है कुछ कुछ चीज़ें डीजो में कम देखने को मिलती है। वहीं पे जो है नॉइस हल्का सा मुझे स्लो लगा है कुछ कुछ ट्रैकिंग में, तो यहाँ पे जो है दोनों में ही कुछ कुछ कमियाँ हैं छोटे मोटे। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान रखने की ज़रूरत है और आपको यहाँ पे जो है अपने हिसाब से कौन सा बाय करना चाहिए वो आपको यहाँ पे देख लेना चाहिए। वैसे अगर मैं अपने रिकमेंडेशन की बात करूँ तो मैं जो है यहाँ पे रिकमेंड करना चाहूँगा नॉइस का x-fit 1, क्योंकि यहाँ पे x-fit 1 में जो है सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं। ऑलमोस्ट ए टू जेड सारे फीचर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं noise x-fit में। हल्का सा यहाँ पे जो सेंसर है वो मुझे थोड़े से स्लो लगे हैं। सेंसर्स जो है वो यहाँ पे ट्रैकिंग में हल्के से स्लो नज़र आते हैं। जो हार्ट रेट मॉनिटरिंग होता है, जो स्लीप मॉनिटरिंग होता है, वो थोड़े से यहाँ पे स्लो तरीके से होता है। बाकी यार यहाँ पे दोनों के भी ऐप्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से डेटा को भी सिंक कर लेते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पे दोनों भी वॉच काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है। मेरा यहाँ पे रिकमेंडेशन रहेगा नॉइस का x-fit 1। वहीं पे डीजो जो है आपको हल्का सा कम प्राइस में मिलता है, 2300 तक मिलता है। तो 2300 तक, और ये जो है मैंने देखा है कि सेल में कभी कभार जो है अठारह सौ रुपये का भी मिलता हुआ मुझे दिखा है और कभी कभार ये सेल में दो हज़ार रुपये का भी मिलता है। तो यहाँ पे आपको जो है डीजो को बाई कर लेना चाहिए अगर आपको ये दो हज़ार रुपये का या फिर दो अठारह सौ रुपये का देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो है डीजो 2300 या फिर दो हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट में काफ़ी एक तगड़ा वॉच है। वहीं पे अगर आपको ये नॉइज़ जो है दो हज़ार पाँच सौ रुपये तक मिल जाता है तो इसे भी आपको कंसिडर करना चाहिए, वरना तीन हज़ार रुपये में तो ये यहाँ पे बेस्ट वॉच निकल करके आता है मेरे हिसाब से। हल्का सा यहाँ पे ट्रैकिंग स्लो है, बट यहाँ पे बाकी सारी चीज़ें एकदम परफेक्ट दी गई हैं। ये जो है यहाँ पे काफ़ी तगड़ा टक्कर दे रहा है एम आई बैंड सिक्स को। तो मुझे जो है ये यहाँ पे काफ़ी बढ़िया वॉच लगा है। ओवरऑल इतना था ये कंपैरिजन। अगर आपको कंपैरिजन पसंद आएगा तो नीचे लाइक बटन दबाना मत भूलिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।